बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि सब जगह सजाइए।
बहुत बढ़िया बात बोला है। ये मतलब समझिए कि बिहार में पहला बार ऐसा हो रहा है।
कि घाट के अलावा गोलंबर को सजाना है, क्योंकि ये एक ऐसा पर्व है जहाँ दूर दूर से लोग इस पर्व का इंतज़ार करते हैं और छुट्टी लेकर के स्पेशली आते हैं इस सजावट को देखने के लिए, इसको सेलिब्रेट करने के लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार InShots, मैं आपके साथ प्रेम। लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा, आपको बता दें इसका आज नहाय खाए से शुरुआत हो गया और जो बिहार के डिप्टी सीएम है तेजस्वी यादव, उन्होंने छठ पूजा को लेकर एक खास डिसीजन लिया और उन्होंने अधिकारियों के निर्देश दिया, बिहार वासियों को निर्देश दिया। उनका कहना था कि छठ पूजा पर केवल घाट ही न सजाया जाए बल्कि पटना के तमाम चौक चौराहे सजाया जाए, पुल पुलिया सजाया जाए और तमाम चीज़ों को देखा जाए। देखिए, हम आपको लेकर आए हैं राजधानी पटना के सड़कों पर है और देखिए ये जो पूरा पुल है इसको एलईडी बल्ब से सजा दिया गया है, क्योंकि जब बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं तेजस्वी यादव, उन्होंने एक खास निर्देश दिया कि हर साल लोग घाट सजाते हैं, पर इस बार पूरा पटना को छठ में कर देना है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना काल था, कोरोना के बाद अब जिंदगी पटरी पर लौट रही है और उसके बाद अब लोग हैं जो घरों से बाहर निकलेंगे और गंगा घाट पर अर्घ देने जाएंगे। पर देखिए, जो तेजस्वी यादव पहले डिसीजन लिए थे वो चीज़ हम दिखाना चाह रहे हैं आपको कि किस तरीके से तमाम चीज़ों को सजा दिया गया है। कि यहाँ पे पूजा पंडाल भी है, कुछ लोग भी हैं, उनसे जुड़ेंगे और जानेंगे क्या कैसा लग रहा है सजावट।
बहुत अच्छा लग रहा है सर, बहुत बढ़िया।
अच्छा लग रहा है, क्या कहिएगा? तेजस्वी यादव भी ऑर्डर दिए थे सजाने के लिए,
अच्छा अच्छा किया वो, बहुत बढ़िया काम किया वो।
अच्छा किया। देखिए, तो इनका साफ तौर पे कहना है कि अच्छा किए, बहुत बढ़िया काम किए। और कहीं ना कहीं जो छठ पूजा है, छठ पूजा को लेकर कई सारे निर्देश होता है, घाट सजाने की बात होता है और भी जो लोग हैं वो लोग हमारे साथ हैं। क्या भैया कैसा लग रहा है यहाँ का सजावट?
बहुत बढ़िया सजावट लग रहा है।
अच्छा, पहले था कि केवल लोग घाट सजाते थे और अब बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि सब जगह सजाइए।
बहुत बढ़िया बात बोला है। ये मतलब समझिए कि बिहार में पहला बार ऐसा हो रहा है जो कि तेजस्वी यादव इस तरीके का बयान दिया है। बहुत अच्छा बयान दिया है, जो कि पूरा बिहार वासी को ये बात सुनकर बहुत खुशी हो रही होगी।
बहुत खुशी है।
बहुत बहुत
क्या भैया खुश हैं?
हाँ, इस डिसीजन को लेकर के अगर पर्टिकुलर उस डिसीजन के बारे में बात करें तो वो डिसीजन उनका सही है कि घाट के अलावा गोलंबर को सजाना है, क्योंकि ये एक ऐसा पर्व है जहाँ दूर दूर से लोग इस पर्व का इंतज़ार करते हैं और छुट्टी लेकर के स्पेशली आते हैं इस सजावट को देखने के लिए, इसको सेलिब्रेट करने के लिए।
बहुत सजना चाहिए।
तो ये डिसीजन उनका ठीक है।
ठीक है।
हाँ, मेरे अनुसार से तो।
अच्छा, और भी जो तेजस्वी यादव कई क्षेत्रों का डिसीजन ले रहे हैं, जाके स्वास्थ्य विभाग में छापा मार देना, ये सब कैसा डिसीजन है?
हाँ, ये सब डिसीजन अगर वो ले रहे हैं तो ये सही है कि अगर कहीं कहीं स्वास्थ्य विभाग में थोड़ा लापरवाही अगर बढ़ती जा रही है तो वहाँ पर उस तरीके का एक्शन लेना सही बात है, क्योंकि जब तक उस तरीके स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लिया जाएगा तब तक कोई सुधार होगा नहीं। तो मुझे जहाँ तक लगता है ये डिसीजन उनका ठीक था।
देखिए, तेजस्वी यादव के साथ हैं वो बिहारवासी हैं, उनके डिसीजन से काफ़ी खुश है। कहना है कि जो डिसीजन ले रहे हैं वो डिसीजन काफ़ी अच्छा है। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे बिहार न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।